अगाश्वानी भूपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं सैयुक्ताब बैनरची पहले मुख्य समाचार प्रधानमंत्वी नरेंद्र मोदी ने कहा कि विकास उनकी सरकार का प्रमुख लक्ष है भारती जन्ता पार्टी ने लोगसभा चुनाव के लिए लोगों से सुझाव लेने भारत के मन की बाद मोदी के साथ अभियान के शर्वात की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि विकास उनकी सरकार का प्रमुख लक्ष है लेकिन आतंकवात का नामों निशान खत्म करना भी सरकार की प्राथमिकता है उन्होंने आज जमुकश्मीर के श्रीनगर और लेह में बारह हजार करोड की विकास पर योजना का लोकारपन और शिलान न्यास किया इस अफसर पर आयोजित कारिक्रमू में प्रधानमंत्री ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक से भारत ने आतंकवात के खिलाफ अपनी रणनीती का खुलासा कर दिया है इस सपष्ट हो गया है कि आतंकवात को मुहतोर जवाब दिया जाएगा इस दौरान श्री मोदी ने अग्हल भारती आयर विज्ञान संस्थान सहित कई पर योजनाओ की आधा शिला भी रखी उन्होंने श्रीनगर में असम गुजरात, हर्याना, औरेशा, महराश्यों और तिलंगाना के विद्यार्थियों के साथ भी संबात किया भारती जंता पार्टी ने आगामी लोकसभा चुनावों के लिए अपने घोशना पत्र के लिए लोगों से सुझाव लेने आज से एक महीने तक चलने वाले अभ्यान भारत के मन की बाद मोदी के साथ की शुरवात की नई दिल्ली में पार्टी अध्यक्षामित शाह ने अभ्यान की शुरवात करते हुए कहा कि ये अभ्यान नए भारत के निर्मान के लिए है इस अफसर पर ग्रहमंत्रुी राजनात्सिह ने कहा कि ये विश्व में अपनी तरह का पहला अभ्यान होगा जिसके जरिये लोगों से विकास और राश्य सुरक्षा सहित अन्य मुद्धो पर सुझाव मांगे जाएंगे कधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीच संदेश में कहा कि लोगतंत्र में जनता की आवाज सबसे महत्वपून है इस ये लोगों के सुझावों से पार्टी के चुनावी घोशना पत्र की रूप रेखा तयार की जाएगी पूर्व मुख्यमंत्री शिवरास से चौहान ने आरोप लगाया है कि प्रदेश सरकार जनता से किये गए वादों को पूरा करने की बज़ाए समय काटने की कोशश कर रही है ताकि वो कुछ दिन बाद आचार सहिता का बहाना लेकर कामों से बच सके फूरी चौहान ने आज भोपाल में पार्टी के सोशल मीडिया विभा की प्रदेश तरिय बैठक में कहा कि प्रधानमंत्वी नरेंद्र मोदी ने गरीबों को स्वास्थ सुरक्षा देने के लिए आयुष्मान भारत जैसी बड़ी योजना लागू की है लेकिन राज्य सरकार इसे ठीक ढंग से लागू नहीं करना चाहती है हमारी सरकार द्वारा शुरू की गए राजिब बीमारी सहायता कोश बंद करके कॉंग्रस सरकार लाखों लोगों के जीवन से खिलवार कर रही है शुरी चौहान ने प्रचार अभियान में सोशल मीडिया के इस्तमाल को महत्वपून बताते हुए पदाधी कारियों से लोग सभा चुनाव की तैयारियों में जुड़ जाने का आहवान किया है उन्होंने कहा कि केंद्रू सरकार की उपलब्धियों को जंता तक पहुँचा कर पार्टी कारेकर्टा विरोधियों को करारा जवाब दे कॉंगर्स विधायक लक्षमन सिंग ने गुना जिले की चाचोड़ा तहसील को जिला बनाने की मांग की है विधायक शुषिह ने एक प्रतिनिधी मंडल के साथ मुख्यमंद्री कमलनाच से मुलाकात कर कल उन्हें गया पन सौपा इसमें कहा गया है कि चाचोड़ा गुना जिला मुख्याले से 70 किलो मिटर दूर है वहीं तहसील के अंतर गताने वाले गाउं की संख्या 300 है कुछ गाउं जिला मुख्याले से 1.500 मीटर तक दूर है ऐसे में ग्रामीनों को जिला मुख्याले से सम्मंधत कारियों के लिए काफी परिशानी का सामना करना पड़ता है जिला बनने से चाचोड़ा के लोगों को काफी सुविधाएं मिल जाएंगी मुरेना जिले के परवतपुरा गाउं में ग्रामीनों द्वारा बंधक बनाए गए पुलिस कर्मियों को मुक्त कर दिया गया है हमारे समवादाता ने बताया है कि गाउं में अवैध हत्यारों की खरीद फरौक्त की जानकारी मिलने पर पुलिस टीम आरोपियों को गरफतार करने के लिए गाउं गई थी जब घर की तलाशी के दौरान पुलिस को कुछ नहीं मिला तो ग्रामीन नाराज हो गए और उन्होंने पुलिस कर्मियों को बंधग बना लिया सूचना मिलने पर जिला मुख्याले से अतिरिक्त पुलिस बल भेजा गया पुलिस के दबाव के बाद ग्रामीनों ने बंधक बनाये गए पुलिस कर्मियों को चार घंटे बाद मुक्त कर दिया इस मामले में आठ नामज़त सहित एक दरजन लोगों के खिलाफ प्रकरण दरज किया गया है प्रदेश महिला कॉंग्रस की बैठक आज पार्टी के प्रदेश कार्याले में हुई रूप रेखा भी तयार की गए राश्यो सच्चिव लताभाटिया और प्रदेश अध्यक्ष मानवी चौहान इस बैठक में विशेश रूप से मौचूद थी प्रदेशिक समाचार आकाश्वानी भोपाल से प्रसारित किये जा रहे हैं ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी वबसाइट न्यूज ओन एया या दौट अन आई सी डौट आई इन देख सकते हैं इसके अलावा प्रदेशिक समाचार बुलिटन, यूट्यूब, ट्विटर और फेस्बुक पर AIR न्यूज भोपाल पेज़ पर सुने जा सकते हैं प्रयागराज कुंभ मेले में कल मौनी अमावस्या के अफसर पर तीसरा शाही स्नान होगा यहां बड़ी संख्या मिश्रत धालूँ के आने की संभावना को देखते हुए प्रयागराज मेला प्राधी करण, पुलिस और रेलवे ने व्यापक प्रबंध किये हैं लोगों की सुरक्षा का ध्यान रखते हुए प्रयागराज शहर के विभन स्टेशनों में आने जाने के लिए रेलवे ने 78 रेल काडियां चलाने का नर्ने लिया है वही मध्यप्रदेश से मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहट साहे तीन हजार से अधिक तीर्थ याप्रियों को पहली बार शासन की ओर से कुम्भ भेजा जाएगा इसके लिए भोपास्थित हबीबकंच रेलवे स्टेशन से 12 फरवरी, पुर्हानपूर से 14 फरवरी, शिवपुरी से 22 फरवरी और परासिया से 24 फरवरी को कुम्भ के लिए विशेश ट्रेन रवाना होगी संस्कृती मंत्री डॉक्टर वजय लक्ष्मी साधो कल खरगौन जिले के महेश्वर में तीन दिवसिय निमाड उत्सव का शभारम करेंगी समारो का उत्खाटन सुप्रसिध पाश शुगायक उधित नारायन की गायन से होगा इसी दिन दोपहर तीन बजे से देवी अहिल्या घाट पर नौका सज्जा प्रतियोगिता भी आयोज़त की जाएगी निमाड उत्सव में पांच फरवरी को बढ़वाह के बाबुलाल परिहार दलद्वारा निमाडी कायन और बैगा जंजातिय नुरत्य सहित कई कारेक्टर्म की प्रस्तुती की जाएगी शेहडों जिले में पाला प्रभावत किसानों को जल्द ही राहत राशी वित्रत की जाएगी संग्त कलेक्टर सुरेश अगरवाल ने हमारे समवादाता को बताया है कि पाले से हुई अरहर, चना, मटर और मसूर के साथ ही सबजीयों की फसल के नुकसान का सर्वे कराया गया था जिसके अनुसार 3589 किसानों को राहत राशी वित्रत की जानी है इसके लिए राजिशासन से 2 करोड 77 लाख रुपए की राशी मांगी गई है जिसमें एक करोड की राशी उपलाप्थ हो गई है पूर्व सांसद और भारती जंता पार्टी की छतरपुर जिला इकाई के अध्यक्ष चतेंद्रु सेह बुंदेला का आज नई दिल्ली में नधन हो गया वे साथ बरस के थे और लंबे समय से उनका इलाज चल रहा था शिबुंदेला, खजुराहो, संसदी अक्षेत्रु से सांसत और छतरपुर जिले की बजावर विधानसभा सीट से विधायक भी रह चुके हैं उनका कल छतरपुर में अंतम संसकार किया जाएगा उनके निधन से समूचे बुद्नेल खंड में शोक की लहर है पूर्व मुख्यमंत्री शिब्रास सिह चौहान, पार्टी के प्रदेश अथ्यक्ष राकेश से विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष, कोपाल भारगव सहित, कई नेताओं और जन प्रतिनिधियों ने भी उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है प्रदेश में तीसवा राशियो सडख सुरक्षा सब्ता, चार से दस फरवरी तक मनाया जाएगा इसकी मुख्य थीम सडख सुरक्षा जीवन रक्षा होगी इस दौरान विभन कारेक्ट्रमों के जरिये लोगों को सडख और यातायाद सुरक्षा के प्रतिजाग रुक किया जाएगा इस सब्ता में पुलिस, परिवहन और यातायाद विभागों की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी अब बात मौसम की प्रदेश का मौसम आज शुष्क रहा वहीं प्रदेश का सबसे कमता प्माच चार डिग्री सेल्सियस मंडला में दर्च किया गया यहाँ दन भर शीत लहर का प्रभाव रहा मौसम विभागने अगले 24 घंटों के दौरान ग्वालियर, चंबल, सागर, रुजैन और भोपाल संभागों में कहीं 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 कहरा चाने की संभावना व्यक्त की है अब कुछ समाचार संक्षेप में चंद्वाड़ा जिले में फसल रिण माफी योजना के अंतरगत एक लाख 24 हजार से अधिक किसानों के आवेदन भरपाए गए आगरमालवा जिले में कल संतरा उत्पादक किसानों का एक जिला स्तरिय समिनार आयुजद किया जा रहा है जिसमें किसानों को नई तकनी की जानकारी दी जाएगी प्रदेश में कुटर और ग्रामुद्योग मंतरी हर्श यादव ने आज सागर में राज्य स्तरिय फिल महतसव का उत्खाटन किया और खन्वा जिले के ग्रामीन बेरोजगार युवाओं को रोजगार उपलप्त कराने के लिए जनपत स्तर पर शिवरायुजद किये जाए अन्थ में बुलिटन के मुख्य समाचार एक बार फिर नमस्काट